दिव्यांका त्रिपार्टी टेलिविजन इंडस्ट्री की एक बहुत ही फेमस आर्टिस्ट हैं, जिन्हें हम और आप टीवी सीरियल ये है मोहबतें की लीड रोल इशीता के नाम से भी जानते हैं। दिव्यांका त्रिपार्टी का जन्म 14 दिसंबर 1984 को भोपाल मध्य प्रदेश में हुआ था। दिव्यांका के पिता का नाम नरेंद्र त्रिपार्टी है और मा का नाम नीलम त्रिपार्टी है। दिव्यांका के दो भाई बहन है छोटे भाई का नाम एश्वर्य तिरपाथी है और बड़ी बहन का नाम प्रियांका तिरपाथी है Born and brought up in भोपाल, दिव्यांका had never dreamt of making a career in the glamour industry. As a child, she wanted to be an army officer. But आगे जाके उन्होंने acting में अपना career बनाया. दिव्यांका तिरपाथी ने भोपाल के आकाश्वानी से अपने career की शुरुवात की थी. 2004 में दिव्यांका तिरपाथी ने भारत के पेस्ट सीने स्टार की खोज में भाग लिया था और इस प्रतियोगिता की winner भी बनी थी. कम ही लोग जानते हैं कि दिव्यांका 2003 में मिस भोपाल का खिताब भी अपने नाम कर चुकी हैं. साल 2006 में सीरियल बनू मैं तेरी दुल्हन के जरिये उन्होंने छोटे परदे पर कदम रखा. जिसके बाद वे अब तक कई सीरियल कर चुकी हैं. In the world of television, दिव्यांका तिरपाथी is a very big name in today's time. Indian television's reigning queen, दिव्यांका तिरपाथी is not as homely and reserved as her on-screen अफतार. दिव्यांका तिरपाथी is an adventure junkie and a gold medalist in rifle shooting. दिव्यांका तिरपाथी की love life की बात की जाए तो दिव्यांका ने विवेक दहिया को कुछ समय तक देट किया था और फिर दोनोंने शादी करने का फैसला लिया था. 16 जन्वरी 2016 को दिव्यांका और विवेक ने आपस में सगाई कर ली थी. दोनोंने 8 जुलाई 2016 को भोपाल में शादी की थी. The lovebirds met on the set of ये है महाबतें. दिव्यांका वास ब्ले रोल अव टी वी बहु और विवेक वास अ कॉप. Though they have been working together for a long time, they never really felt for each other, until a common friend formally introduced them. The two have earlier said that there was no courtship period, because they both had marriage on their minds. दोनों ही इस बात को नकारते हैं कि उन्हें love at first sight हुआ था. जहां दिव्यांका कहती है, विवेक और मैं बहुत अच्छे दोस्त थे. वहीं विवेक कहते हैं, लोग arrange marriage करते हैं, मगर हमारी arrange love story है. दिव्यांका और विवेक दोनों ही पहले एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त बनें. धीरे धीरे दोनों में दोस्ती हुई और फिर प्यार. दोनोंने ही एक दूसरे को पहले समझने की कोशिश की. दिव्यांका और विवेक अपना काम खत्म करने के बाद long drive पर जाया करते थे, ताकि एक दूसरे को और बहतर समझ सकें. लगभग एक साल डेटिंग के बाद दोनोंने शादी करने का फैसला किया. After being engaged, विवेक और दिव्यांका got married in a private ceremony in भोपाल on July 8, 2016. सीन, दोनों की शादी भोपाल स्थित काना फंसिटी में हुई थी. अपनी हल्दी से लेके मेंधी सेरेमने में दिव्यांका बेहत खुबसूरत नजर आ रही थी. दोनों की शादी के सभी फंशन्स भोपाल में ही हुए, जिसके बाद दिव्यांका अपने ससुराल चंडिगर चली गई, जहाँ शादी का रिसेप्शन हुआ था. बाद में कपल ने अपने कलीक्स और फ्रेंड्स के लिए मुंबई में भी पाटी रखी थी. दिव्यांका और विवेक साथ में बहुत ही क्यूट नजर आते हैं. Now married, these two have never been shy about expressing their love for each other on social media. तो ये तो थी दिव्यांका से जुड़ी कुछ खास बातें. आईए अब आपको दिखाते हैं उनके जिन्दगी से जुड़े कुछ खास पल. आपको दिव्यांका से जुड़े कुछ दिव्यांका से जुड़े कुछ खास बाते हैं. आपको दिव्यांका से जुड़े कुछ खास बाते हैं.